आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से tgt 2021 के क्वेश्चन को देखेंगे, जिसमें हम डिटेल्स क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में स्वास्थ्य विज्ञान को किस नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिनन तंतु के तने से प्राप्त होता है। आंसर इसका हो जाएगा फ्लैक्स के पौधे के तने से जो होता है लिनन के तंतु की प्राप्ति होती है। चलिए लिनन के बारे में जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें, जैसे कि लिनन किसका प्रतीक है? तो लिनन जो है वह विलासिता, महंगेपन, पवित्रता, शुद्धता, शांति, ऐश्वर्य और वैभव का प्रतीक माना जाता है। इसकी मजबूती की बात की जाए तो वानस्पतिक जगत का सर्वाधिक मजबूत रेशा लिनन का रेशा होता है। और जंतु जगत की बात की जाए सबसे ज़्यादा मजबूत रेशा रेशम का होता है। कपास की तुलना अगर लिनन से की जाए तो लिनन जो होता है वह तीन गुना मजबूत कपास से होता है। लिनन की भूमि मिस्र को कहा जाता है। लिनन के जो छोटे रेशे होते हैं इनको टो कहा जाता है और जो बड़े रेशे होते हैं इनको लाइन कहा जाता है। लिनन का वानस्पतिक नाम लिनन यूसेटेडिशियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा सात अप्रैल सन 1948 ईस्वी में। इस क्वेश्चन का डिटेल्स देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा सात अप्रैल सन 1948 ईस्वी में। सात अप्रैल सन 1948 ईस्वी को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में इसे स्थापित किया गया था। डब्ल्यू एच ओ को हिंदी में विश्व स्वास्थ्य संगठन के नाम से जानते हैं। इसके लिए तीन डेट निर्धारित किए गए हैं। पहले डेट की बात की जाए सन 1945, तो डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो प्रपोजल था ब्राज़ील व चीन से आया और सन 1945 ईस्वी में आया। सन 1946 ईस्वी में इस डेट को स्थान मिल गया संविधान में और सन 1948 ईस्वी में इसकी स्थापना हो गई। यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की बात की जाए तो इसकी स्थापना सन 1948 ईस्वी में हुई। इसलिए हर साल सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के नाम से इस डेट को मनाया जाता है। सात अप्रैल सन 1948 ईस्वी में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी, जिससे यह डेट सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में जाना जाता है।
डब्ल्यू एच ओ का कार्यालय की बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ का कार्यालय जिनेवा के स्विट्ज़रलैंड में है और इसका जो कार्यालय दिल्ली में स्थापित किया गया उसकी सन की बात की जाए तो 1 जनवरी सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को डब्ल्यू एच ओ का कार्यालय दिल्ली में स्थापित हुआ। डब्ल्यू एच ओ इनकैप के साथ मिलकर के एक प्रकार का वानस्पतिक प्रोटीन बनाता है। इस प्रोटीन का नाम इनकेप्रिना है। जो प्रोटीन न्यूनता से पीड़ित बच्चे हैं, गरीब हैं, उनमें यह बांटा जाता है ताकि उनमें प्रोटीन संबंधी न्यूनता को दूर किया जाए। इनकैप का फुल फॉर्म है Institute of Nutrition of Central American and Panama. Next question है, बालक का समाजीकरण कहाँ से प्रारंभ होता है? आंसर हो जाएगा परिवार से। बालक का समाजीकरण परिवार से प्रारंभ होता है और उसकी प्रथम शिक्षिका माँ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस सन में हुआ था? आंसर हो जाएगा सन अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में प्रसार शिक्षा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ कार्य करता है। आंसर हो जाएगा माता एवं शिशु के लिए डब्ल्यू एच ओ कार्य करता है। इसका हिंदी नाम विश्व स्वास्थ्य संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन में नाइट्रोजन का प्रतिशत होता है। आंसर हो जाएगा सोलह प्रतिशत। प्रोटीन की बात की जाए तो प्रोटीन का नाम सर्वप्रथम सन 1838 ईस्वी में डच वैज्ञानिक मुल्डर द्वारा प्रस्तावित किया गया था। इस शब्द के उद्गम की बात की जाए तो यह ग्रीक भाषा के प्रोटियास शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है पहले आने वाला। मानव शरीर की जो सभी सूक्ष्मतम इकाइयाँ यानी कि कोशिकाएँ होती हैं, ये सारी प्रोटीन्स की ही बनी होती हैं। हेपेटाइटिस लीवर शोथ फैलता है, आंसर हो जाएगा विषाणु से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा सन 1946 ईस्वी में। चलिए यूनिसेफ के बारे में कुछ जानते हैं। यूनिसेफ का जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में है, परंतु यह कोपेनहेगन से कार्य करता है। भारत में इसके मुख्यालय की बात की जाए तो दिल्ली में है। यूनिसेफ के अभियान का नाम गोबी है। यह बालकों एवं शिशुओं के मृत्यु दर को कम करने के लिए चलाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की धुरी किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा प्रसार कार्यकर्ता को। सामुदायिक विकास कार्यक्रम 2 अक्टूबर सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी को शुरुआत किया गया। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के हाथों इसका शुभारंभ हुआ था।